Hello students, this is question number 6 from chapter 11 of NCERT class 9th science. We are given that the potential energy of a freely falling object decreases progressively. Does this violate the law of conservation of energy and why? तो बोला गया है कि एक फ्री फॉल में जो ऑब्जेक्ट हो रहा है उसकी पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे गिरती जाती है। क्या ये law of conservation of energy को वायलेट करता है या नहीं, और ये आपको रीजन भी बताना है। तो देखिए, जो पोटेंशियल एनर्जी होती है वो धीरे धीरे डिक्रीज होती रहती है। अब समझ लेते हैं क्यों डिक्रीज होती है, क्योंकि पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो होती है एम जी एच। तो पोटेंशियल एनर्जी हो गई एम जी एच, तो जहां पर जो, जो एच होता है वो होता है उसकी डिस्टेंस फ्रॉम अर्थ। अब जब धीरे धीरे वो गिर रही है तो उसकी डिस्टेंस धीरे धीरे कम होती जाएगी, तो इसलिए उसकी पोटेंशियल एनर्जी तो धीरे धीरे कम होती जा रही है। अब जो काइनेटिक एनर्जी होती है वो धीरे धीरे इंक्रीज करती है, तो काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेज प्रोग्रेसिवली। अब ये समझ लेते हैं क्यों होता है, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी होती है K equal to half M V square. जब वो धीरे धीरे नीचे की तरफ गिर रही है जो ऑब्जेक्ट है हमारा, तो धीरे धीरे उसकी जो इंक्रीज हो रहा है उसकी वेलोसिटी में वो बढ़ रहा है, मतलब v बढ़ रहा है, तो धीरे धीरे हमारे पास काइनेटिक एनर्जी भी बढ़ेगी। तो आपने देखा पोटेंशियल एनर्जी धीरे धीरे कम हो रही है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी धीरे धीरे बढ़ रही है। लेकिन sum of potential energy means PE and kinetic energy means KE is constant, लेकिन इनका सम हमेशा इक्वल रहता है, मतलब कांस्टेंट रहता है। Hence law of conservation of energy is not violated.